दोस्तों, आज के समय में हर कोई समग्र दृष्टिकोण के साथ बेहतर स्वास्थ्य और दीर्घायु चाहता है, तो कोई इसे कैसे प्राप्त कर सकता है? इसका उत्तर आयुर्वेद के प्राचीन ज्ञान में निहित है। एक अत्यंत प्रभावी उपचार प्रणाली जो शारीरिक, मनोवैज्ञानिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य को जोड़ती है। ये रोग के मूल कारण की पहचान करने और उसके पूर्ण उन्मूलन की दिशा में काम करने के मूल सिद्धांत पर काम करता है। इसी तरह की महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल smridhi को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियोस की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। ये रोगों से लड़ने और अच्छे स्वास्थ्य और खुशी को बहाल करने के लिए अंतर्निहित क्षमता को बढ़ाने का प्रयास करता है। आयुर्वेदिक उपचार केवल शारीरिक बीमारियों के इलाज के बारे में ही नहीं, बल्कि बेहतर स्वास्थ्य और खुशी प्राप्त करने के बारे में भी है। आयुर्वेद शारीरिक बीमारियों को ठीक करने और विभिन्न मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करने में भी मदद कर सकता है। सो प्यारे दोस्तों, विभिन्न जड़ी बूटियां अपने सुगंधित या औषधीय गुणों के कारण स्वाद, सुगंध, दवा और भोजन के लिए इस्तेमाल होती है। व्यंजन संबंधी उपयोग आमतौर पर मसाले से जड़ी बूटियों को अलग करता है। जड़ी बूटियां पौधे के हरे पत्ते या फूलों वाले हिस्से को संदर्भित करती हैं, जबकि मसाले पौधे के अन्य भागों से बने होते हैं, जिसमें बीज, छोटे फल, छाल और जड़ शामिल होते हैं। जड़ी बूटियों के अनेक औषधीय व आध्यात्मिक उपयोग होते हैं। जड़ी बूटी के सामान्य उपयोग पर पाक संबंधी जड़ी बूटियां और औषधीय जड़ी बूटियां अलग हैं। आज हम बात करते हैं एक ऐसी जड़ी बूटी की जिसे खाते ही दस घोड़े की शक्ति मिलेगी। दोस्तों, हम आज आपको ऐसे पौधे के बारे में बताने वाले हैं जिसके चमत्कारी फायदे सुनकर आप हैरान रह जाओगे। दोस्तों, जरा आप इस पौधे को आप लोग बहुत ध्यान से देख लीजिए। ये पौधा आपने अपने घर के आसपास भी देखा होगा और इस पौधे को आप लोगों ने हमेशा नज़रअंदाज ही किया होगा, लेकिन यकीन मानिए इस वीडियो को देखने के बाद आप इस पौधे को कभी भी नज़रअंदाज नहीं करेंगे। इस पौधे को बहुत ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि इस पौधे से आपकी दरिद्रता दूर हो जाएगी, आपको भाग्य का साथ मिलेगा, सुख समृद्धि आपके घर पर आएगी और अगर आपको कोई भी रोग है वो रोग आपसे दूर चला जाएगा। दोस्तों, आजकल के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो तनाव, कमजोरी, निर्बलता जैसी और कई परेशानियों से जूझ रहे हैं, लेकिन कई तरह की दवाइयाँ खाकर भी इन कमजोरी या तनाव जैसी परेशानियों से इंसान मुक्त ही नहीं हो पाता। अब ऐसे में जहां अंग्रेजी दवा काम नहीं करती तो बारी आती है देसी दवा की, या यूं कहें कि आयुर्वेद की। आयुर्वेद हमें हजारों वर्षों से स्वस्थ जीवन का मार्ग दिखा रहा है। प्राचीन भारत में आयुर्वेद को रोगों के उपचार और स्वस्थ जीवन शैली व्यतीत करने का सर्वोत्तम तरीकों में से एक माना जाता था। अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के महत्व के कारण हमने आधुनिक विश्व में भी आयुर्वेद के सिद्धांतों और अवधारणाओं का उपयोग करना नहीं छोड़ा।
ऐसे में जब शरीर किसी भी तरह की कमजोरी हो और फिर चाहे पुरुष हो या स्त्री, उन्हें एक ऐसी जड़ी बूटी की ज़रूरत है जो इनकी किसी भी तरह की कमजोरी को दूर कर सके और अगर कोई निर्बल व्यक्ति है तो उसमें बल आ जाए। तो दोस्तों, अगर आप लोग आयुर्वेद पर ज़रा सा भी विश्वास रखते हैं तो एक बात समझ लीजिए, हिंदू पुराणों के हिसाब से आयुर्वेदिक तरीके से इस पौधे को एक हीरा माना गया है। इस पौधे की जड़ को एक हीरे के स्वरूप माना जाता है। आपको बता दें कि आप अगर अपना पूरा जीवन भी लगा देंगे तो आयुर्वेद की भाषा को समझ नहीं पाएंगे। तो धन्यवाद है उन लोगों का, उन गुरुओं का जिन्होंने आयुर्वेद को इतना आसान कर दिया, इतना सरल कर दिया कि आज भी आयुर्वेद हमारे भारत के काम आ रही है। दोस्तों, भारत में आयुर्वेद की बहुत इज्जत है, लेकिन आपको बता दें कि चाहे योग हो चाहे आयुर्वेद हो, विदेशी लोग इसका पूर्ण रूप से इस्तेमाल करते हैं। विदेशी लोग हमारी ही जानकारी लेकर के यहाँ से जाते हैं और उसकी पूर्ण रूप से इस्तेमाल करते हैं और अपना सुखमय जीवन जीते हैं। इस पौधे को कभी पानी की ज़रूरत नहीं होती है, ये अपने आप अपना रास्ता बना लेता है, अपना रास्ता ढूंढ लेता है और उग जाता है। और अगर आपने इस पौधे का उपयोग सही तरीके से कर लिया तो यकीन मानिए आपके जीवन में आपको कभी भी कष्ट नहीं होगा, आपको रोगों से छुट्टी मिल जाएगी। अगर कोई महिला संतान के लिए परेशान है, उनको संतान की प्राप्ति हो जाएगी एवं इस पौधे में दिव्य ताकतें होती हैं, ऐसा हिंदू पुराणों में भी लिखा है, जिससे आपके घर में अगर कलह होता है तो वो चला जाएगा, आपके घर में भूत प्रेत है वो भाग जाएगा एवं धन आने के कई नए रास्ते खुल जाएंगे। सबसे पहले आप लोग एक बात जान लीजिए, इस पौधे का नाम है अतिबला। इसको महाबली भी कहा जाता है। इसके नाम से ही स्पष्ट है दोस्तों, जिसमें अत्यधिक बल होता है, मर्दों को बल देता है, औरत को खुश करता है। आपको बता दें कि अगर आप किसी बीमारी से जूझ रहे हैं, आप शरीर के प्रोटीन की पूर्ति के लिए मल्टीविटामिन दवाइयाँ खाते हैं, अब खाना बंद कर दीजिए, क्योंकि ये फ्री में मिलने वाला पौधा हर मल्टीविटामिन की कमी को पूरा कर देगा। कैसे पूरा करेगा, चलिए आपको बताते हैं। तो दोस्तों, अतिबला पौधा जो होता है ये पूर्ण रूप से सुरक्षित पौधा होता है। इसकी डंडी को आपको तोड़ कर रख लेना है, अच्छे से धो लेना है, इसको तीन दिन तक धूप दिखाइए, इसके बाद इसका पाउडर बनाएं। सिर्फ तीन महीने इसके पाउडर का सेवन कर लीजिए। आपको अगर पेट की समस्या है, पेट में दर्द है या दिक्कतें हो रही हैं, उसमें ये रामबाण की तरह आपका साथ देगा। अगर आपने इसको शाम को घी के साथ मिलाकर, रोटी में मिलाकर खाया है तो आपका शरीर लोहे जैसा, वज्र जैसा हो जाएगा। अगर आप एक महिला हैं और इस पौधे का सेवन तीन महीने तक कर लेती हैं और आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो रही थी तो संतान की प्राप्ति भी होगी। और यकीन मानिए, संतान की प्राप्ति होना आपको तय है। अगर कोई भी चांस होगा कि आपको संतान हो सकती है तो वो ज़रूर होगी, ये पौधा आपकी ज़रूर मदद करेगा। इसी के साथ अतिबला के कुछ विशिष्ट प्रयोग और लाभ त्वचा के लिए भी हैं। दोस्तों, अतिबला में एंटीऑक्सीडेंट और अन्य पोषक तत्व होते हैं जो त्वचा को स्वस्थ और चमकदार रखने में मदद करते हैं। ये मुहासे, झुर्रियाँ और अन्य त्वचा की समस्याओं के लिए लाभकारी हो सकता है। बालों के लिए अतिबला में प्रोटीन और अन्य पोषक तत्व होते हैं जो बालों को मजबूत और स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। ये बालों को झड़ने, समय से पहले सफ़ेद होने और अन्य बालों की समस्याओं के लिए लाभकारी हो सकता है। मूत्राशय और गुर्दे के लिए अतिबला में मूत्रवर्धक गुण होते हैं जो मूत्राशय और गुर्दे को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। दोस्तों, ये मूत्र पथ के संक्रमण, मूत्राशय की सूजन और अन्य मूत्राशय और गुर्दे की समस्याओं के लिए भी लाभकारी हो सकता है। हृदय के लिए अतिबला में हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देने वाले गुण होते हैं। ये रक्तचाप को कम करने, कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने और हृदय रोग के जोखिम को कम करने में मदद कर सकता है। अब जानते हैं कि कैंसर से कैसे बचाव करता है। दोस्तों, अतिबला में कैंसर विरोधी गुण होते हैं जो कैंसर कोशिकाओं के विकास को रोकने या धीमा करने में मदद कर सकते हैं। ये विशेष रूप से कैंसर, स्तन कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर के लिए लाभकारी हो सकता है। रक्त शर्करा को नियंत्रित करता है। इसमें एंटी डायबिटिक गुण होते हैं जो रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद कर सकते हैं। ये मधुमेह के रोगियों के लिए एक प्रभावी प्राकृतिक उपचार हो सकता है। वजन घटाने में मदद करता है। अतिबला में फाइबर और अन्य पोषक तत्व होते हैं जो वजन घटाने में मदद कर सकते हैं। ये भूख को कम करने में मदद कर सकता है। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना भी लिया जा सकता है। अतिबला एक सुरक्षित और प्रभावी जड़ी बूटी है जो कई स्वास्थ्य लाभ प्रदान कर सकती है। दोस्तों, हालांकि किसी भी नए आहार पूरक को शुरू करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करना हमेशा सबसे अच्छा होता है। अतिबला का यदि कच्चा रस, आधा चम्मच कच्चा रस बालों में जो तेल लगाया जाता है उसमें मिलाकर लगाया जाए तो गंजे के सर पर भी बाल उगना शुरू हो जाते हैं, बाल झड़ना बंद हो जाते हैं। अतिबला महाबला बहुत ही शक्तिशाली जड़ी बूटी है। आपके बंद किस्मत के ताले को खोल सकती है, आपको शक्तिशाली बना सकती है। दस घोड़ों का बल आप में आ सकता है। अतिबला पौधा जो होता है उसमें मर्दों के लिए काफ़ी ताकत भी मानी गई है। आयुर्वेद के हिसाब से आपको बता दें कि कई लोग अपने जीवन में इसीलिए परेशान होते हैं क्योंकि उनके घर का माहौल अच्छा नहीं होता। अपनी अर्धांगिनी से, अपनी पत्नी से उनकी लड़ाई होती रहती है। उसके लिए भी ये पौधा बहुत उपयोगी हो सकता है, उपयोगी साबित हो सकता है। कैसे हो सकता है, चलिए आपको बताते हैं। दोस्तों, इसकी जड़ में दस घोड़े का बल होता है। इसकी जड़ों को पहले आप लगातार धूप में, सूर्य की सीधी धूप में सुखा लें और उसके बाद इसकी जड़ का पाउडर बना लें। अब इस पाउडर को एक गिलास दूध के साथ और एक चम्मच शहद, आधा चम्मच पाउडर मिलाकर रात को सोने से पहले खा लो। आप यकीन मानो आपके अंदर दस घोड़ों का बल आ जाएगा, घोड़े जैसी ताकत आ जाएगी। सुखी वैवाहिक जीवन जीने के लिए पत्नी को समय ज़रूर देना चाहिए। इस पौधे में कई दिव्य गुण छुपे होते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके घर का माहौल अच्छा नहीं है, आपके घर में लड़ाई झगड़ा होता रहता है, तो आपको बता दें कि इसकी तीन पत्तियां लीजिए। घर की कोई सी भी अलमारी हो, लकड़ी की हो, लोहे की हो, एल्यूमिनियम की हो, उस अलमारी के ऊपर इसको रख दीजिए और किसी चीज़ से दबा दीजिए। बुक, किताब छोटे से ईंट से, और उसे एक महीना उसकी जगह से मत हटाना। सिर्फ इतना करके आप एक बार ज़रूर देख लो, आपको इसका बहुत फ़ायदा देखने को मिलेगा। नकारात्मक ताकतें जो आपके घर में होगी, नेगेटिविटी जो आपके घर में होगी, वो अपने आप जाने लग जाएगी। आपके घर का माहौल बहुत अच्छा होने लग जाएगा। आप अगर छोटी-छोटी बात पर अपनी अर्धांगिनी से, अपने माता-पिता से बहस करते हैं तो वो बहस अब बंद हो जाएगी।
दूसरा, अगर आपको लगता है कि आप एक ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पर भूत प्रेत का वास है, आपको रात में डर लगता है या आपको लगता है कि आपके ऊपर नेगेटिविटी आती है, जिसको हिंदी में कहते हैं कि गलत भावनाएँ आती हैं किसी आत्मा के कारण, तो आप एक लाल कपड़ा लीजिए, उसमें इसकी जड़ को बांध लीजिए और अगर आप पुरुष हैं तो अपने दाहिने हाथ पर इसको बांध के रखिए। अब आप यकीन मानिए, अगर आपको कोई भी ऐसी ताकत है जो काम करने से रोक रही है, आपके भाग्य को रोक रही है, तो उसमें यह पौधा आपकी मदद करेगा। और ये बातें हम ऐसे ही नहीं बोल रहे हैं। अतिबला पौधा हिंदू पुराणों के हिसाब से एक हीरा पौधा है। दोस्तों, अतिबला पौधा हिंदू पुराणों के हिसाब से सबसे मजबूत पौधों में से एक माना गया है। आपको अगर नहीं पता तो बता दें कि प्राचीन समय में जो राजा महाराजा होते थे, क्षत्रिय भाई बहन होते थे, गुज्जर भाई बहन होते थे, सनातनी लोग जो होते थे, पूजा पाठ करने वाले स्वामी लोग जो होते थे, वो अतिबला पौधे को अपने पास ज़रूर रखते थे। अतिबला पौधा उनके पास हमेशा रहता ही रहता था। इसका पाउडर जो प्राचीन समय के राजा महाराजा होते थे वो सेवन के रूप में ज़रूर लेते थे। सुबह दूध के साथ लेते थे, शाम को रोटी के साथ लेते थे। आपको बता दें कि हिंदू पुराणों के हिसाब से अतिबला का जो पाउडर है वो आपके लिए अमृत समान है। दोस्तों, इसको अगर आप सुबह से दूध के साथ ले लेते हैं आधा चम्मच, तो यकीन मानिए हर रोग जो आपके शरीर में है वो आपसे दूर चला जाएगा। अगर आपने इसको रोटी के साथ घी में लगाकर खा लिया है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। आपका शरीर जो है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, हड्डी लोहे के समान हो जाएगी। आप अगर बहुत कमज़ोर हैं, आपकी कमज़ोरी आपसे दूर हो जाएगी। आप निर्बल हैं तो बली हो जाएंगे। दोस्तों, अतिबला पौधा हिंदू पुराणों के हिसाब से एक ऐसा पौधा माना गया है जो दिव्य ताकत रखता है, साइंटिफिक ताकत रखता है, आयुर्वेदिक ताकत रखता है। आपको सिर्फ इसका सही उपयोग करना है। दोस्तों, अतिबला एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जिसे अक्सर त्रिफला के एक घटक के रूप में उपयोग किया जाता है। त्रिफला तीन जड़ी बूटियों का एक मिश्रण है, आंवला, हरड़, बहेड़ा। अतिबला को आमतौर पर त्रिफला का सबसे महत्वपूर्ण घटक माना जाता है क्योंकि इसमें अन्य दो जड़ी बूटियों की तुलना में अधिक और सदैव गुण होते हैं। अतिबला में कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं। पाचन में सुधार, फाइबर और अन्य पोषक तत्व होते हैं जो पाचन को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। ये कब्ज, अपच और गैस जैसी समस्याओं से राहत दे सकता है, इम्यूनिटी को बढ़ावा देता है। अतिबला में एंटीऑक्सीडेंट्स और अन्य पोषक तत्व तो होते ही हैं जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में मदद करते हैं। ये संक्रमण से लड़ने और बीमारियों से बचाव में भी मदद कर सकता है। दोस्तों, आप अगर लाखों रुपए भी खर्च कर देंगे, आपको ऐसी जानकारी कहीं पर भी नहीं मिलेगी। ये सारी जानकारी आपको अपने इस चैनल में हम मुफ्त में फ्री में दे रहे हैं। हमारा सिर्फ एक ही मकसद है कि हमारे देश में जितने भी हिंदू भाई बहन हैं, सिख भाई बहन हैं या कोई भी है, भारतीय नागरिक है, उसका हम भला कर सके अपने चैनल से, क्योंकि जन कल्याण के लिए हमारे इस चैनल को हमने चालू किया है। और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपको वो जानकारियाँ मिल जाएंगी जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, कोई भी नहीं बताएगा। आप लाखों रुपए भी खर्च कर दीजिएगा दोस्तों, ये जानकारी आपको कोई नहीं बताएगा, कहीं नहीं मिलेगी जो हमारे चैनल पर मिल रही है।
सो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।